हेलो फ्रेंड्स मैं संतोष आपके अपने संतोषवर्मा ब्लोग मैं स्वागत करती हूँ आशा करती हूँ आप सभी स्वस्त होंगे मस्त होंगे और खुश होंगे बड़ी भेनों को रादे रादे बच्चों को धेड़ सारा प्यार और बड़ों को चरन सपर्श और यह हो रहा है शाम का समय तो आप सभी को वेरी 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 गुड इवनिंग और शाम के समय पे तो देखिए गुड इवनिंग ही बोलेंगे और यह हो रहा है करीबं साड़ चार-पांच बजे का ही टाइम हो रहा है और यहां पे हमारे घर के सामने इवाले घर में इंटीनिर का काम चालू हो चुका है तो यहां पे कुछ ना कुछ हमारे गली महले में काम चालू ही है तो किसी का कुछ बन रहा है, किसी का कुछ बन रहा है तो इनकी यहां पे इंटीनीर का काम चालू है इस टेम पे और सारी बुडन प्लाई वगएरा सब बाहरा के रखे हुई है तो अंदर काम कर रहे थे वरकर लेकिन गर्मी इतनी तेज थी न कि कोई भी अंदर रुकी नहीं पा रहा था काम करने के लिए और आप लोग जैसे जानते हैं कि गर्मी हो तो लाइट आ जाए ऐसा होई नहीं सकता यूपी का तो बहुत ही बुरा हाल है लाइट को देखते हुए तो इसी वज़े से अंदर लाइट नहीं थी और लाइट तो कहीं भी नहीं थी तो मशीन बंद करके बैठे हुए हैं सारे ही हमारी चबुत्रे पे जो हम बाहर चबुत्रा बना देते हैं उसी चबुत्रे पे सब जने बैठे हुए हैं और फिर वो जो बाहर हमारे वो जो है लड़का जो हमारे घर के सामने ही है हमारे प्रोसी हैं तो वो लेकर आया था माइका का पूरी ये कैटलोग लेकर आया था तो बस मुझे वो दिखा रहा था कि दीदी देखना इनमें से कौन सी अच्छी लगेगी तो वोही चीज मैं देख रही हूँ तो इस तरह से तो माइका वगेरा तो देखे सेलेक्ट करनी पड़ती है और उसकी ममी ने भी सेलेक्ट की है कुछ वो कुछ मुझे भी सेलेक्ट करवा रहा है तो हम लोग बैठ के इसी तरह से चर्चा कर रहे हैं दूसरे के साथ में और ये दूसरे दिन का व्लॉग है तो ये तो शाम को इतना काम हो गया था जो पहले वाला था और ये सुभा सुभा गुड मॉर्निंग का है तो मैं यहाँ पर बैठी हुई हूई हूई हूँ बस और उसे समझा भी रही हूँ कि मतलब तुम्हें ग्लॉसी में लेना है या मैट में लेना है किस तरह का लेना है तो उस तरह की हम लोग आपस में बाते कर रहे हैं और वो सामने वाला हमरा परोसी भी है उसकी मम्मे भी हैं और अंकल जी भी हैं तो सभी लोग बैठे हुए हैं और यहां पे हमारा व्लोग बन रहा है तो फ्रेंट्स आप लोग को मेरा व्लोग वीडियो कैसा लगता है आप मुझे कमेंट करके बताईए अच्छा लगे तो लाइक कीजिए फैमिली और फ्रेंट्स में शेयर कीजिए और देखिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग भी वीडियो देख सकें और आपको इन में से कौन सी माय का ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके बताना तो मैं अपने भाई को बोल सकूंगी और देखिए वो मुझे दीदी बोलता है तो इस नाते से वो मेरे से अपनी बाई शेयर भी कर लेता है और वो इसी लिए मेरे को दिखा भी रहा था कि दीदी कौन सी माय का मुझे लगवानी चाहिए किस चिगया पर कौन सी चीज लगवानी चाहिए और होना भी चाहिए देखिए अपने से कोई बड़ा है तो एक दूसरे की समझदारी से बात कर लेनी चाहिए यह राय भी ले लेनी चाहिए तो उसके ममी पापा भी आया थे और वह भी आया था तो हम सब जनने और वर्मा जी भी थे शानू भी था यश भी था तो सब जन्नोंने मिलके हम लोगोंने माय का डिसाइड कर दी है और फिर बस उसका काम तो चालू ही है तो आभी कि सब्जने आ गए थे न तो चार बंडे तो हम ही है गर के तीन बंदे वो भी आ गए तो साथ बंदे हो गए थे धर में और फिर मैं शब के लिए चाय वगरां नास्तर गयरा में लग गई तो यूँ करके हमारा नास्ता नहीं हो पाया आप लोग जानते हैं कि चाय नास्ता स और शाणु यशने तो आच चाई भी नहीं पी ना उनके ले लसी बना पाई नगे virtuous बना पाई और आपचों के ले डारेक्ट मैं खाना सेख दे रही हूं तो सभी के लिए без sert अपनी रोट यह सिख रही थी और मेरे भी रोटी सिख गई तो मैं खाउंगी किछना उनदर जाके और पसीने न सिर से लेके रहंगते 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 एड़ी तक आ जाते हैं इतना बुरा हाल हो रहा है और मेरे किचन में बहुत भवका हो जाता है दुफैरी के टाइम पे क्योंकि बाहर की किचन है जितनी भी बाहर की लूग गर्मी जो आती है वो सार तो लो जी हमारा खाना तयार हो गिया है और गर्मी ने तो मेरी जान निकाल दी है अब थोड़ी दिर अंदर जाओंगी पहले एसी के आगे थोड़ी दिर रुक के हवा खाके ठंडी होके आओं तब जाके फुर किचन में खड़ी हूं और इस तरह से मैं रहती हूं ना कि बार गर्मी भी बहुत जादा लगती है और सड़ी हों तो सड़ी भी बहुत जादा लगती है बतानी मेरा क्या टंप्रेचर है मुझे समझी नहीं आता और ये गर्मी तो सभी राज्यों में पढ़ रही होगी और कहां कहां बरसात हो रही है ये बताना जरूर मुझे यहां तो बिल्कुल बरसात नहीं हो रही उसी दिन बरसात हुई थी जब मैंने आप लोग के साथ में शेयर की थी उस दिन के बाद मैं ऐसी नजल लगी है ना कि बस अभी तक बारिश नहीं हो रही है और इतनी गर्मी भेंकर पड़ रही है ना कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता बाहर निकलने का तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है मेरा नहीं तब मैं आप लोग के साथ में कुछ नहीं कुछ शेयर करती रहती हूं बाहर का भी लेकिन अब तो मनी नहीं करता बिल्कुल बाहर निकलने का और मैंने देखिए खाने में भी कुछ जादा नहीं बनाया सिर और माथे पैसे पसीना इतनी बुरी तरह से टपक रहा है कि मैं बार बार अपनी साड़ी से पहुँच रही हूँ पर अपने लिए जल्दी से खाना लगा लेती हूँ सुभा से आज बिल्कुल भी कुछ नहीं खाया है सुभा बस मैंने चाय पी थी वही पीए हूँ और अब जल्दी से अपने लिए सलाद कर लेती हूँ तयार और सलाद के बना तो देखे खाना अच्छा नहीं लगता है तो सलाद कर लूँगी तयार और सलाद में मैं प्याज नहीं लूँगी क्योंकि कच्ची प्याज खाती तो फिर अजीब सी स्मेल सी आती है इसलिए मैं बस अपने लिए खीरा कर लूँगी और खीरे में नीवू मसाले वगरा डाल के और मेरा सलाद तयार हो जाएगा और बस अब रोटी सबजी है तो है हमारी दाल और रोटी जो है तो फ्रेंड्स खाना खाली जी आप लोग भी मेरे साथ में तो मुझे वो किचन ज्यादा अच्छी लगती है और वो पुराने दिन भी याद आती है जब हम आंगन में खाना बनाया करते थे आंगन में हमारे चूला बना हुआ था वहीं पे एक अंगीठी भी रखी रहती थी तो पापा कोला लेके आते थे ना शाम को तब हम कोले से लगा के और अंगीठी से भी हम खाना बनाते थे और हमारे घड़ तो भैस भी थी तो हम चूले पे भी रोटी बना लेते थे और पपन थी वो सारी हवा के साथ में निकल जाती थी और सुभा तो जल्दी यल्दी मम्मी खाना पहले ही बना लेती थी तो सुभा खाना बनाने से यह हो जाता था कि खाना ठंडा भी मिल जाता था हम लोगों को और अब गरम-गरम के चकर में न हम लोग गरम होने लग गए हैं और हालत इतनी खराब हो जाती है ना किचन में खड़े-खड़े कि ऐसा लगता है जैसे उबल गए हो और मुझे तो पसीना भी इतना आता है ना कि मेरी तो वैसे भी हालत इतनी खराब हो जाती है तो सच में मम्मी वाले दिन बड़े याद आते हैं मुझे कि जब हमारी ओपन किचन रहती थी तो कैसे मजे से हम लोग सब भाई भेन एकटे हो के खाना खाते थे और गाउं में अब भी ऐसा होता होगा ना तो फ्रेंड्स आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए आप लोग मेरे व्लॉग को शेर किया कीजिए ताकि आगे तक लोगों पर पहुंचे और जादा से जादा मेरे व्यूज आएं लोग मेरे चैनल को सस्क्राइब करें अब देखिए आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो आ अगर व्लॉग पसंद आए तो लाइक जरूर किया कीजिए देखिए लाइक करने में कंजूसी मत किया कीजिए आपका क्या जाता है लाइक करने में और देखिए आप लोग लाइक करोगे तो मुझे भी खुशी मिल जाएगी और आप मैंसे एक बंदा भी अगर मेरे चैनल प बना रही हूँ तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेश्ट है वीडियो को पूरा देखा कीजिए चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और देखिए जितना हो सके उतना सेर जरूर किया कीजिए तो फ्रेंड्स फिर मिलूंगी अगले व्लॉग वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई और मेरे साथ खाना खा लीजिए तो चलते हैं आप खाना खाने के लिए थैंक यू फॉर वाचिंग